सभी दोस्तों को नमस्कार, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। आज का सेशन में हम करेंगे Haryana gk के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों का एमसीक्यू टेस्ट। तो आज का टेस्ट में आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आज का सेशन आप अंत तक देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो बिना देरी के हम आज का सेशन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आता है आज के सेशन का आपकी स्क्रीन पर, हरियाणा में कितने दूरदर्शन केंद्र हैं? बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। हरियाणा में कितने दूरदर्शन केंद्र हैं, हरियाणा में कहाँ पर दूरदर्शन केंद्र स्थापित किया गया है, कब इसकी स्थापना हुई? ये क्वेश्चन काफ़ी बार आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे एग्जाम में पूछे भी जाएंगे। हरियाणा में कितने दूरदर्शन केंद्र हैं? तो हरियाणा के अंदर एक भी नहीं है, या एक है या दो या तीन। ज़्यादातर बच्चों को ये पता भी होगा हरियाणा में कितने दूरदर्शन केंद्र है, क्योंकि काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया गया है। तो कितने दूरदर्शन केंद्र हरियाणा में है? तो हरियाणा के अंदर एक दूरदर्शन केंद्र है भाई। हरियाणा में क्या है? एक दूरदर्शन केंद्र है। एकमात्र दूरदर्शन केंद्र की स्थापना हरियाणा के हिसार में हुई। कहाँ पर हुई है? हरियाणा के हिसार में एकमात्र दूरदर्शन केंद्र की स्थापना हुई है। कब की गई थी इसकी स्थापना, ये भी एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं। 1 नवंबर 2002 को, 1 नवंबर 2002 को इसकी स्थापना की गई। ये क्वेश्चन बन सकता है, कब की गई है? 1 नवंबर 2002 को। इसकी स्थापना किसने की? तत्कालीन सूचना एवं प्रसारण मंत्री सुषमा स्वराज ने हरियाणा के दूरदर्शन केंद्र की स्थापना की है 1 नवंबर 2002 को। तो कमेंट बॉक्स में आपने बताना है हरियाणा के अंदर कितने आकाशवाणी केंद्र हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी बार आपसे एग्जाम में पूछे गए और ये सभी को पता भी होगा। तो इसका राइट आंसर आपने बताना है हरियाणा में कितने आकाशवाणी केंद्र है, इसका राइट आंसर क्या आएगा कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। बल्लभगढ़ स्थित टायर उत्पादन के क्षेत्र में अग्रणीय माने जाने वाला कौन सा कारखाना है? तो बल्लभगढ़ स्थित टायर उत्पादन में, तो टायर उत्पादन में अग्रणीय कौन सा कारखाना रहेगा? फरीदाबाद कारखाना, गुडियर कारखाना, यमुनानगर कारखाना या इनमें से कोई नहीं। ये भी बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। दो तीन क्वेश्चन यहाँ से आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। देखो क्या क्या क्वेश्चन बनेंगे, पहले इसका राइट आंसर बताओ। बल्लभगढ़ स्थित टायर उत्पादन के क्षेत्र में अग्रणीय कारखाना कौन सा रहेगा? तो अग्रणीय कारखाना रहेगा गुडईयर कारखाना। गुडईयर कारखाना बल्लभगढ़ का अग्रणीय कारखाना है। किसमें? टायर उत्पादन में। टायर उत्पादन कहाँ पर किया जाता है? बल्लभगढ़ में। कौन से कारखाने में किया जाता है? गुडईयर कारखाने में। तो गुडईयर कारखाना कहाँ पर आएगा? बल्लभगढ़ में। देखो कितने क्वेश्चन बन गए यहाँ से, तो ये एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पर, दुर्वासा आश्रम कहाँ स्थित है? तो दुर्वासा आश्रम कहाँ पर बनाया गया है? दुबलधन रोहतक, किलायत जींद, स्याणा महेंद्रगढ़, डोसी महेंद्रगढ़।
तो कहाँ पर दुर्वासा आश्रम बनाया गया है? एक तो इसका बिल्कुल जवाब नहीं होगा, डी तो ये कट कर दीजिए, क्योंकि डोसी हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी है जो महेंद्रगढ़ के अंदर है। ये एग्जाम में काफ़ी बार आपसे पूछा गया, हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? डोसी। हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी डोसी जो महेंद्रगढ़ के अंदर है। इसका राइट आंसर ये तो होगा नहीं, लेकिन किलायत जींद या सियाणा महेंद्रगढ़ या दुबलधन रोहतक में से दुर्वासा आश्रम कहाँ पर है ये आपने बताना है। तो क्या आएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर आएगा दुबलधन रोहतक में दुर्वासा आश्रम बनाया गया है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल कब स्थापित किया गया? तो टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल कब स्थापित किया गया हरियाणा में? 1943, 1946, 1975 या इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब बताओ भाई, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। Technological institute of textile Haryana में कब स्थापित किया गया है? तो हरियाणा के अंदर कब स्थापित किया गया है? 1943 में। 1943 में technological institute of textile Haryana में बनाया गया है। नेक्स्ट आता है, हरियाणा वित्त निगम की स्थापना कब की गई? तो हरियाणा के वित्त निगम की स्थापना कब की गई? 2 अप्रैल 1967 या 4 अप्रैल 1967 या 1 अप्रैल 1967 या इनमें से कोई नहीं। तो हरियाणा के वित्त निगम की स्थापना कब की गई? हरियाणा में वित्त निगम की स्थापना, तो हरियाणा के वित्त निगम की स्थापना की गई है 1 अप्रैल 1967। सी सही जवाब आएगा। ये आपने बताना हरियाणा का जो वित्त निगम है उसकी स्थापना कहाँ पर की गई। तो कहाँ पर इसकी स्थापना की गई है, क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसका जवाब आपसे कमेंट बॉक्स में पूछा है। तो नेक्स्ट आता है, यूरिया संयंत्र कौन से जिले में स्थित है? तो यूरिया संयंत्र कौन से जिले में बनाया गया है? ए ऑप्शन में दिया है Sonipat, B Mahendragarh, C Panipat, D इनमें से कोई नहीं। तो यूरिया संयंत्र कौन से जिले में आएगा? यूरिया संयंत्र आएगा पानीपत के अंदर। पानीपत के अंदर यूरिया संयंत्र बनाया गया है। सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला कुरुक्षेत्र की शाहबाद सहकारी चीनी मिल की स्थापना कब की गई? दो तीन क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। जिला कुरुक्षेत्र की शाहबाद सहकारी चीनी मिल की स्थापना कब की गई? पहले इसका राइट आंसर बताओ। 1976 से या 77 में इसकी स्थापना हुई, या 1984 से 85 में, या 1991 92 में, या 1994 95 के अंदर। तो कब की गई थी इसकी स्थापना? मुझे उम्मीद है काफ़ी बार आपसे ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया और ज़्यादातर बच्चे जो Haryana gk कई बार पढ़ चुके हैं उनको तो इसका पता ही होगा। जिला कुरुक्षेत्र की जो शाहबाद सहकारी चीनी मिल है उसकी स्थापना कब की गई है? तो इसका सही जवाब क्या आएगा? इसका सही जवाब आएगा बी, 1984 से 85 में हरियाणा के कुरुक्षेत्र की शाहबाद सहकारी चीनी मिल की स्थापना की गई। क्वेश्चन कैसे बन सकता है? सहकारी चीनी मिल हरियाणा में कहाँ पर है? शाहबाद।
शाहबाद हरियाणा में कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र में। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपने अच्छी तरीके से करना है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर। हरियाणा की कौन सी नहर दिल्ली में ओखला नामक स्थान से यमुना नदी से निकाली गई है? तो हरियाणा की कौन सी नहर है जो ओखला नामक स्थान से यमुना नदी से निकाली गई है? तो कौन सी आएगी हरियाणा की वो नहर? गुड़गांव नहर, भाखड़ा नहर या पूर्वी यमुना नहर या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या आता है इसका? ओखला नामक स्थान से यमुना नदी से निकाली गई कौन सी नहर है? तो कौन सी आएगी? इसका राइट आंसर आएगा गुड़गांव नहर। गुड़गांव नहर ओखला नामक स्थान से यमुना नदी से निकाली गई नहर है। ये इसका सही जवाब हो जाएगा। तो आज का सेशन में हमने Haryana gk के बिल्कुल काफ़ी बार जो एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट भी हो चुके हैं वो मॉक टेस्ट के जरिए किए हैं। तो कमेंट बॉक्स में आपने बताना है इनमें से आपने कितने क्वेश्चन जो पहले किए हुए हैं, कितने क्वेश्चन आपको आते थे, इनका जवाब आपने कमेंट बॉक्स में देना है। और जो क्वेश्चन आपने पहली बार किए वो भी बता दीजिएगा। तब तक दोस्तों thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। और आज का सेशन आपको कैसे लगा ये भी आपने बताना है। अगले सेशन में जल्दी मिलते हैं।